नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास रिपोर्ट में। रिपोर्ट की शुरुआत करेंगे और आज इस खास रिपोर्ट में हम बात करने वाले हैं Congress के वरिष्ठ नेता rahul Gandhi की। जी हां, आपको बता दें कि rahul Gandhi की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। JharkhandHighcourt से rahul Gandhi को अभी भी राहत मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। उनके खिलाफ जो, अ, पीड़ित कार्रवाई की बात पर रोक HighCourt ने लगाई थी, अब उस रोक को हटा दिया गया है, जिसके बाद साफ तौर पर rahul Gandhi की मुश्किलें बढ़ने वाली है। Amit shah पर जो विवादित टिप्पणी rahul Gandhi ने की थी साल 2018 में, अब उस पूरे मामले में rahul Gandhi की मुश्किलें सीधे तौर पर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब ऐसे में सवाल लगातार ये उठ रहा है कि आखिरकार इस पूरे मुस-, मसले को किस तरह से rahul Gandhi सुलझा पाएंगे। और इसी बीच जिस तरह से लगातार प्रियंका गांधी को प्रधानमंत्री बनाने की बात यहां पर दावे इस बात को लेकर होते हुए नजर आ रहे हैं, इस पर rahul Gandhi का क्या रिएक्शन होगा? क्या rahul Gandhi इस बात के लिए हामी भरेंगे? वहीं आपको बता दें कि अभी भी rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाने की जो चर्चा है वो लगातार राजनीतिक गलियारों में होती हुई दिखाई दे रही है। आखिरकार क्यों rahul Gandhi की लोकसभा सदस्यता तो रद्द हो चुकी है, फिर ऐसे में आखिरकार वो प्रधानमंत्री कैसे बन सकते हैं? लेकिन उनकी लोकसभा सदस्यता रद्द होने के बाद भी उन्हें प्रधानमंत्री बनाने के दावे जोरों शोरों से किए जा रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि इस वक्त ऐसी ही एक ताजा जो खबर है वो सामने आई है। आपको बता दें कि rahul Gandhi को जिस तरह से लगातार एक के बाद एक बड़े झटके मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर झारखंड प्रदेश Congress अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा, rahul Gandhi को साल 2024 में प्रधानमंत्री बनाना है तो संगठन को मजबूत करना होगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि काम न करने वालों को कमेटी से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। तो यानी कि यहां पर वो साफ तौर पे ये दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाना है तो कमेटी को ज्यादा मजबूत करना होगा और जो लोग काम नहीं कर रहे हैं उन्हें बाहर करना होगा। अब आखिरकार Congress पार्टी में वो कौन से लोग हैं जो काम नहीं कर रहे हैं और किन्हें पार्टी से बाहर करने का, अ, जो रास्ता, बाहर करने का जो रास्ता दिखाने की बात यहाँ पर राजेश ठाकुर करते हुए नजर आए, आखिरकार वो रास्ता कौन दिखाएगा और आखिरकार वो कौन से लोग हैं जो Congress पार्टी में रहते हुए काम नहीं कर रहे हैं, ये चीज भी समझने की जरूरत है। तो चलिए इस पर भी अब थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं।
तो आपको बता दें कि यहाँ पर राजेश ठाकुर कहते हुए नजर आए, काम करने वालों को जिम्मेदारी दी जाएगी और जो भी प्रभारी अपने संबंधित जिलों या प्रखंड में नहीं गए हैं उन्हें शोकाज किया जाएगा। अधिकारी यदि आपकी बात नहीं सुनते हैं तो ये आपकी कमजोरी है, आप कांग्रेस के पदाधिकारी बनने के लायक नहीं है, रोने से काम नहीं चलेगा। गुरुवार को ये स्वामी सहज नंद सरस्वती ट्रस्ट भवन में धनबाद जिला कांग्रेस की प्रथम, प्रथम कार्यकारिणी और शपथ ग्रहण समारोह को मुख्य अतिथि के रूप में संबोधित कर रहे थे और इस दौरान ही उन्होंने जिस तरीके से अगर बात करें तो इस दौरान राजेश ठाकुर ने राहुल गांधी के प्रधानमंत्री बनने का जो मुद्दा है वो छेड़ दिया। यानी कि जहां एक ओर राहुल गांधी की सांसदी रद्द की जा चुकी है तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेसी अभी भी ये दावा कर रहे हैं कि राहुल गांधी को साल 2024 के चुनाव में प्रधानमंत्री के तौर पर कांग्रेस उतार सकती है। नाम यहां पर प्रियंका गांधी का भी लिया जा रहा है, लेकिन अभी तक आधिकारिक ऐलान दोनों में से किसी को लेकर भी नहीं किया गया। लेकिन यहां पर देखिए जिस तरीके से लगातार झारखंड और सूरत गुजरात हाई कोर्ट से राहुल गांधी को राहत नहीं मिल रही है, ऐसे में वो आखिरकार प्रधानमंत्री के तौर पर विपक्ष की तरफ से कैसे उतर सकते हैं और क्या वाकई में राहुल गांधी को लेकर जो दावा राजेश ठाकुर करते हुए नजर आ रहे हैं क्या वो सच हो सकता है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बाकी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें Next9news। नमस्कार।